एक वीडियो मैंने बनाया था कि वीडियो को डिलीट करने से आपके चैनल पर क्या इफेक्ट पड़ता है और बहुत प्यार मिला उस वीडियो पर आपका। इसके बाद लोगों ने पूछा कि भाई वीडियो को प्राइवेट करने से क्या फर्क पड़ता है, इस पर भी मैंने वीडियो बना दिया है, वो देखना है तो उसका लिंक मैं Description में दे दूंगा। लेकिन भाई साहब अब एक और कमेंट में मुझसे बात पूछी जा रही है कि अगर वीडियो के अंदर हम Description डाले ही ना तो हमारे वीडियो पर क्या फर्क पड़ेगा, क्या बिना Description के वीडियो वायरल हो सकता है, और हो सकता है तो क्यों हो सकता है, सारी चीजें बताने वाला हूं आज की इस वीडियो में। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि Creator Guide चैनल पर आपको बेसिक से बेसिक जानकारी जो यूट्यूब के लिए होती है वो मिलती रहती है। देखिए सबसे पहले तो बात करते हैं कि हमारे जो वीडियो होते हैं जो भी हम यूट्यूब पर डालते हैं उसमें हमें थोड़ा बहुत एसईओ करना होता है, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन। इसको बिल्कुल सरल भाषा में समझाए तो यूट्यूब के एल्गोरिदम को ये बताना होता है कि भाई हमने हमारी वीडियो में क्या बताया है, हमारी वीडियो में एक्चुअल में है क्या क्या। और इसके लिए इस्तेमाल करते हैं हम थंबनेल का, टाइटल का, Description का और टेक्स्ट का। तो अब यहां पे बात आती है क्या टाइटल और Description में अगर हम Description डालें ही ना तो हमारी वीडियो वायरल हो सकती है? हो सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन फिर भी Description डालने से क्या फर्क पड़ेगा वो सुन लीजिए। अगर आप Description नहीं डालेंगे आप वीडियो को पोस्ट कर सकते हैं, टाइटल डालना जरूरी है, टाइटल डाल के आप पोस्ट कर सकते हैं। हालांकि बहुत सारे ऐसे भी हैक्स हैं जहां पे आप बिना टाइटल के भी वीडियो को पोस्ट कर सकते हैं, बट उसका कोई ज्यादा मतलब रहता नहीं है। अब यहाँ पे दो चीज है जो मैं आपको समझाऊंगा जो शायद यूट्यूब पे किसी ने अभी तक बताया नहीं है। टाइटल का एक्चुअल में यूट्यूब के हिसाब से क्या मतलब है। जब आप टाइटल डालते हैं तो यूट्यूब ने खुद वहां पे जब आप लर्न मोर पे जाएंगे वहां पे एक प्रश्नवाचक होता है, लिखा हुआ है कि टाइटल एक्चुअल में आपको कैची डालना चाहिए, और उस वो जो टाइटल होता है आपका तो ऑडियंस को एक्चुअली हुक करने के लिए होता है। बेसिकली जब वीडियो जो होता है वो जब आपके पास, जब आप बना लेते हैं और उसको अपलोड करते हैं तो जब ऑडियंस के पास जाता है तो वहां पे आपका थंबनेल और टाइटल ही दिखाई देता है। तो ऑडियंस आपके थंबनेल और टाइटल से ही हुक होता आती है कि उस वीडियो को देखना है या फिर नहीं देखना है। तो उन्होंने क्लियर लिखा है कि टाइटल में हमेशा कैची टाइटल लगाइए ताकि आपकी ऑडियंस को एक हुक मिले, एक देखे वो उस पर क्लिक करे। और टाइटल को हमेशा दो भागों में बांट दीजिए, एक तो ऐसा कैची टाइटल लगा दीजिए और उसके बाद में थोड़े कीवर्ड भी लगा दीजिए ताकि सर्च रिजल्ट में भी आपकी वीडियो चली जाए। That's it, आपका टाइटल से भी वीडियो सर्च में जाएगा और वायरल हो सकता है, Description की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन Description के बारे में यूट्यूब ये कहता है, वहां भी अगर आप Description में जाएंगे वहां भी प्रश्नवाचक का एक ऑप्शन मिलेगा, वहां पे आप उसको ओपन करके पढ़ सकते हैं। मैंने स्क्रीन पे भी दिखाया है, उसमें क्लियर लिखा हुआ है कि जो Description होता है बेसिकली उससे आप यूट्यूब के एल्गोरिदम को यह समझा रहे हैं कि भाई हमारा वीडियो एक्चुअल में किस बारे में है। एल्गोरिदम अंडरस्टैंड करेगा आपके वीडियो को, तो आप उसमें क्लियर लिखा हुआ है कि जब भी आप Description लिखे तो थोड़ा बहुत कीवर्ड का इस्तेमाल जरूर करें ताकि एसईओ में थोड़े रिजल्ट पे आपका वीडियो रैंक कर सके और लोगों तक, सही लोगों तक पहुंच सके।
अगर आप Description वगैरह नहीं लिखेंगे तो भी वीडियो तो पहुंच जाएगा लोगों को पास, लेकिन किन लोगों के पास पहुंचेगा? आपकी जो ऑडियंस है टारगेटेड के पास पहुंचेगा या नहीं पहुंचेगा, या किसी भी ऑडियंस के पास चला जाएगा। लेकिन अगर आपको एक टारगेटेड ऑडियंस चाहिए तो फिर आपको Description डालना चाहिए और उसमें कीवर्ड का इस्तेमाल करना चाहिए, ताकि एल्गोरिदम को पता चल सके कि आपका जो वीडियो है वो किस टॉपिक पर है और वो उसको एक सही ऑडियंस तक पहुंचा सके। अगर सही ऑडियंस तक वीडियो जाएगा तो लोग आपको सब्सक्राइब भी करेंगे और अगले वीडियो का वेट भी करेंगे। और अगर रॉन्ग ऑडियंस के पास चला गया तो होगा ये कि भाई साहब आपका वो वीडियो तो चल जाएगा, हो सकता है अगला वीडियो आपकी जो ऑडियंस है वो देखे ही ना, उनका वो इंटरेस्ट ही ना हो। इसलिए Description डाल देना चाहिए, ये आपकी वीडियो के लिए काफी बढ़िया होता है। टेक्स्ट आपके ऊपर है, आप डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते, उसका कुछ ज्यादा रोल नहीं होता है। बस टेक्स्ट का मतलब भी इतना ही होता है कि हम एल्गोरिदम को थोड़ा और ज्यादा बता रहे हैं हमारी वीडियो के बारे में। एल्गोरिदम कैसे काम करता है, आपकी वीडियो के कीवर्ड से उसको यह समझ आता है कि ये वीडियो किन लोगों के लिए है, और वो लोग जब सर्च करते हैं यूट्यूब पे आके तो वो आपकी वीडियो को वहां पे दिखाने की कोशिश करता है ताकि आपकी जो वीडियो है वो यूट्यूब पर डिस्कवर हो सके। सिर्फ इतना सा मतलब है, बाकी आप Description नहीं भी डालेंगे तो भी आपकी वीडियो वायरल तो हो सकती है, बट सही ऑडियंस तक पहुंचेगी नहीं पहुंचेगी इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो यही था भाई साहब Description के बारे में। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना। मिलता हूं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।